Hello friends, welcome my YouTube channel. Friends, जैसा कि आपको पता है कि आज है संडे और संडे को हम करते हैं वीकली रिवीजन। तो पिछले वीक में जितने भी हमने क्वेश्चंस करे हैं उन सभी क्वेश्चंस का हम आज रिवीजन करेंगे फटाफट। लगभग 50 प्लस क्वेश्चंस है और जो भी क्वेश्चंस की एडिशनल जानकारियाँ होंगी हम सब कुछ साथ में डिस्कस करते चलेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा। फ्रेंड्स, ये सभी क्वेश्चन किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हैं तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है और वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगली वीडियो का अपडेट पाने के लिए। चलिए शुरू करते हैं आज का सबसे पहला क्वेश्चन। सबसे पहला क्वेश्चन है, आराम हराम है का नारा किसने दिया था? तो मैंने आपको बताया था ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा, जवाहरलाल नेहरू ने आराम हराम है का नारा दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम राष्ट्रमंडल खेल 1930 में कहाँ हुए थे? तो कहाँ हुए थे? हैमिल्टन में हुए थे। ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिलीप ट्रॉफी का संबंध किससे है? तो दिलीप ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्रिकेट, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाए कि संतोष ट्रॉफी का संबंध किससे है तो फुटबॉल से होता है, ये भी आपको याद रखना है। Okay, next question, Wood Buffalo National Park कहाँ स्थित है? तो Wood Buffalo National Park Canada में स्थित है। ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हेपेटाइटिस शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? तो हेपेटाइटिस शरीर के यकृत को प्रभावित करता है। ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। यकृत जो कि शरीर के सबसे बड़ी बहिस्रावी ग्रंथि है, ये आपको याद रखना है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, राजघाट किसकी समाधि स्थल को कहते हैं? तो राजघाट जो कि महात्मा गांधी के समाधि स्थल को राजघाट कहा जाता है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा ग्रैंड स्लैम घास के मैदान पर खेला जाता है? तो कौन सा ग्रैंड स्लैम घास के मैदान पर खेला जाता है? ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, विंबलडन, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वेलिंगटन ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो वेलिंगटन ट्रॉफी नौकायान से संबंधित है, जो कि ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। वेलिंगटन ट्रॉफी किससे संबंधित है? नौकायान से। Next question, Morley Minto bill किस वर्ष में पारित किया गया? तो मार्ले मिंटो बिल 1909 में, ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। उन्नीस, उन्नीस सौ नौ में मार्ले मिंटो सुधार एक्ट पारित किया गया था, तो ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार के श्रेणी से हटाकर किस अनुच्छेद के अंतर्गत रखा गया है? तो आपको मालूम है कि संपत्ति के अधिकार को चौवालीसवां संविधान संशोधन 1978 में मूल अधिकार से हटाकर अब विधिक अधिकार में रखा गया है, जो कि ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अनुच्छेद 300 क में रखा गया है, ये आपको याद रखना है। वर्तमान समय में मूल अधिकारों की संख्या 6 है, जबकि पहले थी 7। तो आपको मालूम है कि संपत्ति के अधिकार को जो कि हटाकर 300 क में रखा गया है, तो वर्तमान समय में मूल अधिकारों की संख्या 6 है। और ये किस संविधान संशोधन के द्वारा संपत्ति के अधिकार को विधिक अधिकार यानी आर्टिकल 300 क में रखा गया है, तो चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 में, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीली क्रांति का संबंध किससे है? तो नीली क्रांति का संबंध है मत्स्य पालन से। ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है विश्व प्रसिद्ध स्थल इंडिया हाउस कहाँ स्थित है? तो इंडिया हाउस कहाँ स्थित है? अमेरिका में स्थित है। ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। विश्व प्रसिद्ध स्थल इंडिया हाउस कहाँ स्थित है? अमेरिका में। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राजा को द्वितीय अशोक के नाम से जाना जाता है? तो किस राजा को द्वितीय द्वितीय अशोक के नाम से जाना जाता है? कनिष्क को। ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक किसे कहते हैं? तो ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, लॉर्ड रिपन स्थानीय स्वशासन का जनक कहते हैं भारत के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1576 का वर्ष किस वर्ष किस युद्ध के लिए प्रसिद्ध है? तो 1576 का वर्ष किस युद्ध के लिए? हल्दी घाटी का युद्ध के लिए प्रसिद्ध है। ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सबसे अधिक उपजाऊ मृदा कौन सी है? तो भारत में सबसे अधिक उपजाऊ मृदा है जलोढ़ मृदा। ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? तो पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? 22 अप्रैल को मनाया जाता है। ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रोजेक्ट एरो का संबंध निम्न में से किस आधुनिक किसके आधुनिकीकरण से है? तो डाकघर के आधुनिकीकरण से है। ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, करणी माता मंदिर कहाँ स्थित है? तो करणी माता मंदिर राजस्थान में स्थित है। ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। करणी माता मंदिर कहाँ स्थित है? राजस्थान में। साइलेंट वैली परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो साइलेंट वैली परियोजना केरल में स्थित है। ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। डिंको सिंह का संबंध किस खेल से है? तो डिंको सिंह का अभी हाल ही में निधन हुआ है, तो ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, मुक्केबाज। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहला ओलंपिक खेल कहाँ हुए थे? तो पहला ओलंपिक खेल ग्रीस में हुए थे। ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुल्तानपुर और कालेश्वर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो सुल्तानपुर और कालेश्वर राष्ट्रीय उद्यान हरियाणा में स्थित है। ऑप्शन बी। सबरीमाला मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो सबरीमाला मंदिर केरल में स्थित है। Option A correct answer, most important है, कई कई बार एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रिक्स संगठन में साउथ अफ्रीका कब शामिल हुआ? तो ब्राज़ील, रसिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका, ये ब्रिक्स का संगठन के जो देश सदस्य हैं उनका नाम है। तो ये सभी देशों के नाम का पहला अक्षर ही रखा गया है, ब्राज़ील, रूस, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका। तो जो एस दिख रहा है साउथ अफ्रीका है। तो साउथ अफ्रीका इस संगठन में कब शामिल हुआ था? तो 2010 में शामिल हुआ था। Option A correct answer. इसके पहले जो था स्पेलिंग बी आर आई और सी तक ही था, जो कि ब्राज़ील, रूस, इंडिया और चाइना तक ही था। जब साउथ अफ्रीका 2010 में शामिल हुआ तो ब्रिक्स हो गया, यानी कि एस यहाँ पे ऐड हो गया। तो ये आपको ध्यान देना है। प्रोजेक्ट टाइगर का एक्ट किससे संबंधित है? तो प्रोजेक्ट टाइगर अधिनियम संबंधित है 1973 से। Option C correct answer. शांति का नोबेल पुरस्कार कब दिया जाता है? तो शांति का नोबेल पुरस्कार 10 दिसंबर को दिया जाता है। Option D correct answer. अगर आपसे पूछा जाए कि शांति का नोबेल पुरस्कार कहाँ पर दिया जाता है, तो नॉर्वे की राजधानी ओस्लो में दिया जाता है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इजराइल की संसद को किस नाम से जाना जाता है? तो इजराइल की संसद को नेसेट के नाम से जाना जाता है। Option A correct answer.
ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल किस देश में स्थित है? तो ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल किस देश में स्थित है? ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। Option B correct answer. Next question, Murray Darling नदी किस देश में स्थित है? तो किस देश में स्थित है? ऑस्ट्रेलिया में। Option C correct answer. Next question, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम संबंधित है। तो वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 से संबंधित है। और अभी मैंने आपको बताया कि प्रोजेक्ट टाइगर का जो अधिनियम है वो 1973 से है। तो दोनों ही आपको याद रखना है। वन्य जीवन संरक्षण अगर आपसे पूछा जाए तो 1972, प्रोजेक्ट टाइगर का अधिनियम जो एक्ट पूछा जाए तो 1973 से। Okay, next question, Statue of Unity किस द्वीप पर स्थित है? तो स्टैच्यू ऑफ यूनिटी जैसा कि आपको मालूम है कि गुजरात राज्य में स्थित है, केवड़िया, केवड़िया नदी के किनारे, नर्मदा नदी के किनारे केवड़िया में, ये आपको याद रखना है। यह किस द्वीप पर स्थित है? साधु बेट द्वीप पर। और ये किसकी मूर्ति है? सरदार वल्लभ भाई पटेल की। उसकी ऊंचाई कितनी है? 182 मीटर। और इसके वास्तुकार कौन है? राम सुतार। तो ये सभी बातें आपको याद रखनी है। Okay, next question, Bhimrao Ambedkar airport कहाँ स्थित है? तो भीमराव अंबेडकर एयरपोर्ट नागपुर में स्थित है। Option A correct answer. अगर आपसे पूछा जाए कि वाराणसी में, तो वाराणसी में लाल बहादुर शास्त्री एयरपोर्ट स्थित है, ये आपको याद रखना है। और चौधरी चरण सिंह, अगर आपसे पूछा जाए कि चौधरी चरण सिंह एयरपोर्ट कहाँ स्थित है, तो लखनऊ में स्थित है। तो ये सभी बातें आपको याद रखनी है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन, थल सेना, थल सेना दिवस कब मनाया जाता है? तो थल सेना दिवस 15 जनवरी को मनाया जाता है। Option B correct answer. Next question, Denmark की राजधानी है, तो डेनमार्क की राजधानी है कोपेनहेगन, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, कोपेनहेगन डेनमार्क की राजधानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रब अल खाली मरुस्थल किस देश में स्थित है? तो रब अल खाली मरुस्थल सऊदी अरब में स्थित है। ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अभी मैंने आपको बताया कि रब अल खाली मरुस्थल किस देश में स्थित है, तो यहाँ पे Saudi Arab correct answer. Next question, दक्षिण अमेरिका महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो option B correct answer, Mount Kilimanjaro. Next question, निम्न में से लीरा किस देश की मुद्रा है? तो लीरा तुर्की की मुद्रा है। ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कालबेलिया नृत्य किस राज्य का लोक नृत्य है? ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, राजस्थान। तो कालबेलिया नृत्य किस राज्य का लोक नृत्य है? राजस्थान का। बुद्ध चरितम पुस्तक के लेखक कौन है? तो बुद्ध चरितम पुस्तक के लेखक है अश्वघोष। नेक्स्ट क्वेश्चन, मूल कर्तव्य कहाँ से लिया गया है? तो भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य रूस से लिया गया है। Option D correct answer. Surya Kiran युद्ध अभ्यास भारत और किस देश के बीच होता है? तो भारत और नेपाल के बीच होता है। Option C. Dudhwa national park किस राज्य में स्थित है? तो दुधवा नेशनल पार्क उत्तर प्रदेश में स्थित है। Option A.
उज्जैन शहर किस नदी के किनारे स्थित है? तो उज्जैन शहर क्षिप्रा नदी के किनारे स्थित है, option D correct answer. Next question, myrmecology में किसका अध्ययन किया जाता है? तो मिर्मिकोलॉजी में चींटियों का अध्ययन किया जाता है, option B. Next question, optical fibre का आविष्कार किसने किया था? तो ऑप्टिकल फाइबर का आविष्कार नरिंदर कपानी ने किया था, ऑप्शन बी। राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय खेल दिवस 29 अगस्त को मनाया जाता है, option D. Next question, Bharat में पहली बार जनगणना कब हुई थी? तो डायरेक्टली आपसे पूछा है कि भारत में पहली बार जनगणना कब हुई थी, तो 1872 में। अगर आपसे पूछा है कि भारत में पहली बार दशकीय जनगणना कब हुई थी, तो 1881 में। तो दोनों ही इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। भारत की सबसे लंबी सीमा किस देश से लगती है? तो भारत की सबसे लंबी सीमा बांग्लादेश से लगती है, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर। कितना लगता है? चार हज़ार छियानवे किलोमीटर। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनसंख्या किस सूची का विषय है? तो जनसंख्या समवर्ती सूची का विषय है, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर। तो फ्रेंड्स, जब भी सभी के सभी क्वेश्चन जितने भी पिछले वीक के सभी के क्वेश्चंस का हमने रिवीजन करा दिया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो जरूर से वीडियो को लाइक करिएगा। इन सभी क्वेश्चंस का अगर आपको पीडीएफ प्राप्त करना है तो आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर आपको पीडीएफ का ऑप्शन मिल जाएगा। बाकी वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करके बेल आइकन यानी घंटे का निशान पे क्लिक करके ऑल का ऑप्शन जरूर सेलेक्ट करें, ताकि जब भी हम कोई अगली वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। Thank you so much for watching, have a nice day.